Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे Class 7 के एसएसटी की Worksheet नंबर 25। ये Worksheet Class 7 के सामाजिक विज्ञान इतिहास के Worksheet है और इस Worksheet में हम लोग मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ रहे हैं। आज हम लोग पढ़ाई करेंगे जहांगीर की। हम लोगों ने बाबर, हुमायूं और अकबर की पढ़ाई कर ली है। आप इसके फैमिली ट्री को समझिए। मुगल साम्राज्य में सबसे पहले आता है बाबर। बाबर का बेटा होता है हुमायूं, हुमायूं और हुमायूं के बाद आता है अकबर। अकबर के बाद नंबर है जहांगीर की और जहांगीर के बाद शाहजहां। फिर शाहजहां का बेटा होता है औरंगजेब। इस तरह से इसकी फैमिली ट्री चलती है, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। तो हम लोगों ने बाबर, हुमायूं, अकबर को पढ़ लिया है। आज पढ़ेंगे जहांगीर के बारे में, मुगल साम्राज्य। जहांगीर ने अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाया। मेवाड़ के सिसोदिया शासक अमर सिंह ने मुगलों की सेवा स्वीकार की। ये जहांगीर के समय की घटना है। इसके बाद सिखों, अहोमों और अहमदनगर के खिलाफ अभियान चलाए गए जो पूर्णतः सफल नहीं हुए। और जहांगीर के शासन के अंतिम वर्षों में राजकुमार खुर्रम, जो बाद में सम्राट शाहजहां कहलाया, ने विद्रोह किया। मतलब जहांगीर का बेटा था जिसका नाम राजकुमार खुर्रम था, वह खुर्रम था, राजकुमार तो राजा का बेटा था तो राजकुमार होगा ही। तो उसने विद्रोह कर दिया और जहांगीर ने चित्रकला को काफ़ी बढ़ावा दिया था। जहांगीर चित्रकला का पारखी था और इसके समय में एक चित्रकार था मंसूर, वह बहुत ही सुंदर चित्र बनाता था। और जहांगीर के समय में खास करके चिड़ियों के चित्र बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाए जाते थे। तो आपने जहांगीर की खासियत जान ली, ये अकबर, अकबर का बेटा था। अब नेक्स्ट है कुछ, मेहरुन्निसा ने 1611 में जहांगीर से विवाह किया। उसे नूरजहां का खिताब मिला। मतलब जहांगीर की पत्नी का नाम नूरजहां था। पहले उसका नाम मेहरुन्निसा था, लेकिन बाद में उसे नूरजहां का खिताब मिला। नूरजहां हमेशा जहांगीर के प्रति अत्यधिक वफादार रही और उसको समय समय पर सहयोग देती रही। नूरजहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए। ये जो सिक्का है इस तरह का, ये नूरजहां के सम्मान में जारी किया गया था और ये चांदी का था, जिनमें एक ओर स्वयं उसके खिताब उत्कीर्ण थे और दूसरी ओर यह वाक्य रानी बेगम नूरजहां के नाम से गढ़ा हुआ और बाईं ओर दिया गया दस्तावेज नूरजहां द्वारा जारी किया गया आदेश फरमान है। ये नूरजहां का आदेश है पूरा ये पत्री। पहले इसी तरह के आदेश जाहिर होते थे, किसी धातु के चौड़े पत्थर पर कुछ लिख दिया जाता था या फिर बिल पत्र होता था उस पर लिखा जाता था या फिर वृक्षों के छाल पर लिख कर रखे जाते थे। तो यह भी नूरजहां के द्वारा दिया गया आदेश है, फरमान है। यह एक चौकोर मुहर है और चौकोर मुहर बताती है उदात्त और महान महारानी नूरजहां पादशाह बेगम का आदेश। गोल मुहर के अनुसार शाह जहांगीर के प्रताप से महारानी चंद्रमा जैसी वैभवशाली बन गई। हम कामना करते हैं कि नूरजहां पादशाह इस युग की सर्वोत्तम महिला बने। तो इस तरह से ये फरमान जारी किया गया है। और उसके बाद आपने जैसे कि देखा था कि जहांगीर के समय में उसका राजकुमार खुर्रम विद्रोह कर देता है। यही खुर्रम आगे चलकर शाहजहां के नाम से राजा बनता है। मतलब मुगल शासक शासन में अगली जो बादशाहत आती है वो शाहजहां की आती है। अब शाहजहां के बारे में देखते हैं। दक्कन में शाहजहां के अभियान जारी रहे और अफगान अभिजात खान जहान लोदी ने विद्रोह किया और यह पराजित हुआ। ये शाहजहां के अभियान थे। अहमदनगर के विरुद्ध अभियान हुआ जिसमें बुंदेलों की हार हुई और ओरछा पर कब्जा कर लिया गया। इसमें भी शाहजहां की जीत हुई। फिर उत्तम पश्चिम में बल्ख पर कब्जा करने के लिए उज्बेकों के विरुद्ध अभियान हुआ जो असफल रहा और परिणाम स्वरूप कांधार सफाविदों के हाथ में चला गया। उसके बाद 1632 में अंततः अहमदनगर को मुगलों के राज्य में मिला लिया गया और बीजापुर की सेनाओं ने सुलह के लिए निवेदन किया।
सोलह सौ सत्तावन अंठावन में शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार को लेकर झगड़ा हो गया। इसमें औरंगज़ेब की विजय हुई और दारा शिकोह समेत उसके तीनों भाइयों को मौत के घाट उतार दिया गया। मतलब औरंगज़ेब चार भाई था, चार भाई में से एक तो औरंगज़ेब हो गया, बाकी के तीन भाइयों को उसने मरवा दिया और उसके बाद मुगल शासन की गद्दी पर बैठा, मुगल शासन की गद्दी को संभाला। अब यहाँ एक क्रियाकलाप है। क्रियाकलाप है कि मुगल सम्राट शाहजहां को उनकी स्थापत्य कला, इमारत व वास्तुकला की उपलब्धियों के लिए अधिक याद किया जाता है। उनसे जुड़े कुछ स्मारकों के विषय में जानकारी एकत्र कीजिए। तो हमारे दिल्ली में जो लाल किला है, यह लाल किला शाहजहां ने ही बनवाया है। आप लाल किला के बारे में जो कुछ भी जानते होंगे लिख देंगे। ताजमहल जो आप देख रहे हैं, ताजमहल शाहजहां का ही बनवाया हुआ है, आगरा का ताजमहल। तो इस तरह से ये स्थापत्य कला में काफ़ी रुचि लेने वाला बादशाह था और इसने बहुत सारे महलों का निर्माण करवाया और बहुत सारे स्थापत्यों का स्मारकों का निर्माण करवाया। तो इन सब चीज़ की चर्चा आप कर देंगे और इसमें एक और स्मारक ये आज्ञा पत्र भी आप डाल सकते हैं जो नूरजहां का है। तो इस तरह से आप इसको क्लियर करेंगे। उसके बाद निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। यहाँ दो प्रश्न हैं। शाहजहां के विजय अभियानों पर एक नोट लिखिए। तो काफ़ी आसान सा प्रश्न है। यहाँ देखिए, यहाँ जो, यहाँ से ये चार जो दिए गए हैं, ये शाहजहां के विजय अभियान है। आपको इन चारों को लिख देना है, बस आपके नोट्स तैयार हो जाएँगे। लिख दीजिएगा शाहजहां के विजय अभियान निम्नलिखित हैं। पहला दक्कन में ये दे दीजिएगा, अहमदनगर का ये दे दीजिएगा, फिर बल्ख का ये और बीजापुर अहमदनगर का ये। ये चारों जो है शाहजहां के विजय अभियान है। उसके बाद प्रश्न दो है, आपने पढ़ा कि नूरजहां का सम्राट जहांगीर पर काफी प्रभाव था। क्या आपको लगता है कि उस समय आम स्त्रियों का जीवन भी उतना ही सुखदायक होगा? अब यहाँ गौर करने वाली बात है कि नूरजहां जो थी यह राजा की पत्नी मतलब रानी थी, तो रानी को काफ़ी अधिकार प्राप्त थे। तो क्या इतने ही अधिकार आम जीवन में दूसरी महिलाओं को भी थे? तो इसका उत्तर सीधे एक लाइन में होगा, नहीं। ओके, इतने अधिकार दूसरे महिलाओं को नहीं थे। चलिए अब है सत्य और असत्य बताइए। नूरजहां शाहजहां की पत्नी थी, तो ये बिल्कुल असत्य है, क्योंकि नूरजहां किसकी पत्नी थी? जहांगीर की पत्नी थी। उसके बाद प्रश्न दो है, औरंगज़ेब जहांगीर का पुत्र था, ये भी गलत है। औरंगज़ेब शाहजहां का पुत्र था, इसको आप लोग याद रखिएगा। और उसके बाद क्रियाकलाप दो है, मान लीजिए आप एक मुगल सम्राट हैं, उत्तराधिकार के होने वाले युद्धों को रोकने के लिए कुछ उपाय बताइए। तो इसमें सबसे अच्छा उपाय है कि आप मान लीजिए कि आप ही मुगल सम्राट हैं, तो उत्तराधिकार को होने वाले युद्ध के लिए राज्यों का बंटवारा कर दिया जाए। इसका तो यही उपाय हो सकता है ना कि अगर चार बेटे हैं तो राज्य को चार भाग में बांट दिया जाए, इससे उत्तराधिकार का युद्ध समाप्त हो जाएगा। फिर जिसकी जितनी शक्ति होगी वो अपने राज्य को उतना अधिक आगे बढ़ाएगा। तो इस तरह से उत्तराधिकार के युद्ध को समाप्त किया जा सकता है। तो बच्चों, ये थे आपके आज के बहुत ही आसान सी worksheet और बहुत इंटरेस्टिंग worksheet, क्योंकि हम लोग इस worksheet में मुगल शासन को पढ़ रहे हैं। तो इस तरह से हमने ये worksheet कंप्लीट की। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.